Principles of Systematics module 23। Last module के अंदर हमने बायोलॉजिकल Species Concept के बारे में देखा। इस मॉड्यूल के अंदर हम देखेंगे कि बायोलॉजिकल Species Concept के Drawbacks क्या हैं। तो अगर हम बायोलॉजिकल Species Concept के Drawbacks की बात करें तो जो बायोलॉजिकल Species Concept है ये एसेक्सुअली जो ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते हैं उस पर अप्लाई नहीं हो सकता। इसी तरीके से सिबलिंग स्पीशीज़ या क्रिप्टिक स्पीशीज़ भी इस कंसेप्ट के मुताबिक डिफाइन नहीं की जा सकती। इसी तरीके से क्योंकि यहाँ पे रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन की हम बात करते हैं तो बहुत सारे एक्सेप्शनल केसेस भी मौजूद हैं, तो इनको हम बारी बारी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या यूनिपेरेंटल रिप्रोडक्शन। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करते बल्कि एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। बहुत सारे प्लांट्स, बहुत सारे एनिमल्स के अंदर ये एग्जांपल्स मौजूद हैं। अब क्योंकि बायोलॉजिकल Species Concept के मुताबिक ऑर्गेनिज्म आपस में इंटरब्रीड करते हैं, ऑफस्प्रिंग्स पैदा करते हैं और ऑफस्प्रिंग भी फर्टाइल होने चाहिए। अब यहाँ पे तो जो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं ऑर्गेनिज्म वो तो दो पेरेंट्स को इन्वॉल्व ही नहीं करते, वो तो यूनिपेरेंटल होते हैं। इस वजह से वो इस कंसेप्ट के मुताबिक जो इंटरब्रीडिंग है उस पर पूरा नहीं उतरते। इस वजह से एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स जो है उनको हम स्पीशीज़ का दर्जा नहीं दे सकते इस कंसेप्ट के मुताबिक। इसी तरीके से अगर हम बात करें बहुत सारे प्लांट्स के अंदर और एनिमल्स के अंदर जो रिप्रोडक्शन होती है वो यूनिपेरेंटल है, जिसके अंदर पार्थिनोजेनेसिस, एपोमिक्सिस या बडिंग, पार्थिनोजेनेसिस, एपोमिक्सिस और बडिंग जो है ये सारे एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है। ये मेथड्स लोअर इनवर्टिब्रेट्स और लोअर वर्टिब्रेट्स के अंदर कॉमन है। मायर के मुताबिक हम इन स्पीशीज़ को जो कि एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करते, उनको स्पीशीज़ का दर्जा नहीं दे सकते। इसी तरीके से अगर हम बात करें सिबलिंग स्पीशीज़ की या क्रिप्टिक स्पीशीज़ की, तो बायोलॉजिकल Species Concept के मुताबिक हम इन स्पीशीज़ को भी डिफाइन नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल सिबलिंग स्पीशीज़ जो है ये ऐसी स्पीशीज़ होती हैं जो कि मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं, लेकिन इनके अंदर रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन मौजूद है, जबकि बायोलॉजिकल Species Concept के मुताबिक एक स्पीशीज़ के जो मेंबर्स हैं वो आपस में सेम है, आपस में सेम है तो वो आपस में इंटरब्रीड भी करते हैं, लेकिन जो सिबलिंग स्पीशीज़ हैं वो आपस में तो सेम है लेकिन वो इंटरब्रीड नहीं कर पाते, तो ये भी एक्सेप्शन है। इसी तरीके से क्योंकि हमारे पास फोसल रिकॉर्ड कंप्लीट नहीं है, स्पीसिएशन का कंप्लीट रिकॉर्ड मौजूद नहीं है, इस वजह से हम बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनका इंटरमीडिएट रिकॉर्ड नहीं है उनके बारे में फ़ैसला नहीं कर सकते कि ये स्पीशीज़ इनको कंसिडर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि एवोल्यूशन जो है ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। जब हम स्पीसिएशन की बात करते हैं तो स्पीसिएशन के अंदर जब एक स्पीशीज़ दूसरी स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट होती है तो ये एक ग्रेजुअल चेंज होता है। जब ग्रेजुअल चेंज होता है तो बहुत सारी इंटरमीडिएट फॉर्म्स मौजूद होती हैं। अब जो फोसल रिकॉर्ड है उसकी बेस के ऊपर ये डिसाइड करना कि ये जो इंटरमीडिएट ऑर्गेनिजम्स हैं ये आपस में इंटरब्रीड करते थे या नहीं करते, ये बहुत मुश्किल है। इस वजह से जो बायोलॉजिकल स्पीशीज़ कॉन्सेप्ट है वो फोसल रिकॉर्ड और ख़ास तौर पर जब आपके पास रिकॉर्ड कंप्लीट भी ना हो तो फिर बहुत मुश्किल होता है कि ये डिफ़ाइन करना कि जो ये इंटरमीडिएट ऑर्गेनिज्म है या जो फोसल रिकॉर्ड से हमें जो एविडेंसेस मिल रहे हैं इनको हमें सेपरेट स्पीशीज़ कंसीडर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो बायोलॉजिकल स्पीशीज़ कॉन्सेप्ट्स के अंदर बहुत सारे मसाइल्स हैं। फॉर एग्जांपल ये एसेक्सुअल रिप्रोड्यूस जो ऑर्गेनिजम्स करते हैं उनके बारे में ठीक तरीके से इंफॉर्मेशन नहीं देता। इसी तरीके से अगर हम बात करें सिबलिंग स्पीशीज़ की तो सिबलिंग स्पीशीज़ को सही तरीके से जो है डिफाइन नहीं करता। इसी तरीके से जो फोसल रिकॉर्ड है उसकी बेस के ऊपर जो हमा-, हमारे पास इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन होती है उसके बारे में भी ये डिसाइड करना मुश्किल होता है कि ये स्पीशीज़ डिफरेंट है या सेम है।